हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे और आलू का बहुत ही टेस्टी झटपट बनने वाली नाश्ता। जब भी आपको कुछ अच्छा और चटपटा खाने को मन करे और जल्दी से बन जाए या फिर आपके घर में कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो आप इस नाश्ते को पाँच मिनट में बना सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनती है और ये बहुत ही जल्दी बन जाती हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर पाँच बॉयल किए हुए आलू को मैश करके ले लिए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम जीरा पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें हम मिक्स हर्ब डालेंगे। आप इसके जगह ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। अब इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे एक बारीक कटी प्याज और दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आप इसे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं या फिर हरी मिर्च थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें पहले भी लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है। साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक छोटे साइज की बारीक कटी शिमला मिर्च और यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा फ्रोजन मटर था तो मैं इसमें थोड़ा सा फ्रोजन मटर डाल रही हूँ। तो सब्जी यहाँ पर आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब यहाँ पर देखिए मेरे पास थोड़ा सा ब्लॉक चीज़ था तो इसे हम इस तरह से ग्रेट करके डाल देंगे। तो चीज़ डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन चीज़ जो है ना बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसके बगैर भी बना सकते हैं। ये नाश्ता ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो लीजिए चीज़ को भी हमने इसमें अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हाथ से ही अच्छे से मिक्स होगा, इसे हम हाथ से ही अच्छे से मिक्स करेंगे। ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाती हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं। इस नाश्ते को अगर आप एक बार बना लेंगे ना तो यकीन मानिए बार बार आप इसी नाश्ते को बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि इस नाश्ते को बनाने में कोई भी तामझाम नहीं है। तो लीजिए सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हाथ को थोड़ा सा साफ कर लेंगे और जितना बड़ा हमें नाश्ता बनाना है उतना इसमें से हम पोषण लेंगे और इस तरह से इसे हम टिक्की का शेप दे देंगे। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने एक बना लिया है और इसी तरह से बाकी का भी बना के तैयार कर लेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो लीजिए सारे टिक्की को हमने इस तरह से बना लिया है और पांच आलू में इतने सारे टिक्की बनके तैयार हुआ है। तो अभी इसे हम साइड रखेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर लेंगे एक बाउल, इसमें हम लेंगे आधा कप गेहूं का आटा। तो ये वही गेहूं का आटा है जिससे हमारे घरों में रोज़ रोटी चपाती बनती है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे और सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम एक गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। तो एक साथ सारे पानी इसमें नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा ही इसमें पानी डालना है ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना पड़े। तो लीजिए इस तरह से मैंने इसका गाढ़ा बैटर तैयार कर लिया है और इसका जो कंसिस्टेंसी है इस तरह से होनी चाहिए। इसका जो बैटर है ना ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो अब हम क्या करेंगे ना, ये जो हम टिक्की बना के रखे थे इस तरह से एक पीस लेंगे और इस बैटर में डिप करेंगे। तो इसे हम अच्छे से इसमें डिप कर लेंगे और इसे हम निकालेंगे और इसे हम सीधे तेल में डालेंगे इसे फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस तरह से एक एक नाश्ता को बैटर में डिप करते जाएंगे और इसे हम तेल में डालते जाएंगे फ्राई होने के लिए। तो कढ़ाई में जितना स्पेस है उतना ही इसमें हम नाश्ता डालेंगे।
और यहाँ पर मैं इस नाश्ते को ना सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ही कम तेल में फ्राई हो जाता है और ये नाश्ता जब एक साइड से हल्का सा फ्राई हो जाएगा ना, तब इसका हम इस तरह से दूसरा साइड चेंज कर देंगे और दोनों साइड चेंज करते हुए इस नाश्ते को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। इस नाश्ते को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये नाश्ता चार से पाँच मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये नाश्ता फ्राई हो रहा है। इसमें का जो मसाला है ना, बिल्कुल ही तेल में नहीं निकल रहा है। तो बस आपको जो बैटर तैयार करना है ना, वो थोड़ा सा आपको थिक ही रखना है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, नाश्ते में बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है और ये बहुत ही बढ़िया से फ्राई भी हो गया है। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी का भी नाश्ता फ्राई करके तैयार कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाना जितना आसान है, खाने में ये नाश्ता उतना ही टेस्टी होती है और ये नाश्ता बच्चे और बड़ों सभी को पसंद आएगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है झटपट बनने वाली बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी नाश्ता। तो इस नाश्ते को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो जब भी आपको कुछ अच्छा और चटपटा खाने को मन करे और जल्दी से बन जाए तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.